28 नवंबर को मध्धि प्रदेश में होने वाले विधान सभा चुनाफ को लेकर भाजपा ने अपने यूवा संगठन भारती जनता यूवा मोर्चा को भी पूरी तरह से सक्रिय करना शुरू कर दिया है इसे के तहत रईवार को मुख्य मंत्री शीवरा सिंग चोहान ने भूपाल से यूवा चाउन कारिकरम के अंतरगत प्रदेश भर के यूवाउक से सीधा समबात स्थापित किया इंदोर के रंगुन गार्डन में भाजमों के नगर अध्यक्ष मनस्वी पार्टीदार और मंत्री धीरेश छाकूर के नेत्रेतु में बड़ी संख्या में कारिकरताओं ने उपस्थिती दर्च कराई गार्डन में बड़ी LED स्क्रीन पर मुखी मंत्री से सीधे समबात स्थापित कर कारिकरम आयोजित किया गया यूवा मोर्चा के नगर अध्यक्ष मनस्वी पार्डीदा ने बताया कि पांचों विधान सबा के कारिकरता यहाँ पर उपस्थित हुए आज भारते जनता यूवा मोर्चा इंदोर यूवा टाउन हॉल का आयोजन कर रहा है जो कि हमारे ले बहुती गोरव की बात है कि मद्ध्यप्रदेश में चोथी बार जिनके नेत्रोतों में सरकार बनने वाली ऐसे हमारे प्रदेश के यशास्पी मुख्यमंत्री मानिश श मिलित हुए हैं और कुछी देर में यहां पर माननी मुख्यमंत्री जी भोपाल दा समवात करेंगे और यूवाओं को संदेज देंगे विधान सबा एक के नव नियुक्त प्रभारी एवं भाजिमों के नगर मंत्री धीरेश शाकूर के नेत्रित में बड़ी संख्या में कारेकरताओं ने उपस्तिती दर्च कराई कारेकर में भाजपा के राष्ट्री महासाचीफ केलाश विजेवर गी विधायक महिंद्र हाडिया सहित अनेक वरिष्ट ने तब ही उपस्तित थे